पुलिस ने तुरित कारवाई करते हुए आठ आरोपियों को पिरफतार किया है उनीस अप्रैल की राद दस पजे ग्रामिनों ने लॉकडाउन में पुलिस द्वारा पूरो में रोके जाने के मामले पर उग्रो होकर एएसाई की दुनाई कर दी थी जब एएसाई चेक पोस्ट पर ड्यूटी कर लॉट रहे थे तब भारिंदय के पास हरवे हतियार के साथ घात लागा कर बैठे ग्रामिनों ने पुलिस पर हमला कर दिया जिससे पुलिस घायल हो गया संबंदित मामले में पुलिस दलने ततकाल कारवाई करते हुए एएसाई की पिटाई में शामिल आठ आरोपियों को ग्रफतार कर लिया है ग्रफतार लोगों में हेम चंदर नाकसेन, दुर्गा प्रशाद मातो, शर्मा मच्वा, महिराम मच्वा, चैतन दास, रूप चंद कोईरी, शंकर स्वासी और सुकुमार कोईरी शामिल है पिटार आरोपी सुनाहतु छेत्र के बारेंदा और उलीडी के रहने वाले हैं सुननीज से बुंडू से विनौवद बनारजी की रिपोर्ट चैक पुस्ट लगा के वहां पे लोगों को लॉकडाउन के लिए को करवाय जा रहा था इसी क्रम में दिनांक 17 तरीक को दिन के समय में तीन बाइक पे चार-पांच बैक्ती वहां से बाइक से क्रॉस कर रहे थे और उनको वह एक बाइक पे दो वेक्ती तीन वेक्ती बैठे हुए थे इसको लिके वहां के जो पदादिकारी है दलगोवी मोच्टो उन्होंने उनको रोका कि आप लोग लॉग डाउन का उलंगन कर रहे हैं आप लोग जो एक बाइक पे सरकार का आदे से कि बाइक पे एक ही विक्ती बैठ सकता है और वो भी काफी अतियावस्यक कारे हो तभी धर से बाहर निकले हैं और वो लोग अपने बाइक पे डिजल का गैलन लिये हुए थे इसके लिए उन्हें समझाया गया और हिदायत दी गई इस बात को लेके वो काफी रोस में आ गये वो पास के जो है पेट्रोल पंप से संबंद रखते हैं उन्होंने उस घटना को ले उस घटना को उन्होंने बहुत पुलीस के विपरित लिया और उन्होंने दो दिन के बाद 19 तारीक को रातरी दस बजे के करीब जब हमारी पुलीस वहां पे चौक पोस्ट पे अपनी जूती कर रही थी उसी समय में तीन वाइक पे आठ वेक्ति सवार होके आये और वे हर्वे हतियार से लैस थे और उसमें से एक वेक्ति ने एक लोहे के रट से हमारे पदा दिकारी दलगोवीन महतो के सर पे उसके कंधे पे और उसके हाथ पे जोड़ से प्रहार किया जिसमें उसके सर काफी फट गया है उसे कई सर में चाके लगे हैं और उसके हाथ की हड़ी तूड़ गई है उसके कंधे सामिल लोगों का तोड़ित गती से पता लगाए गया और उसमें आठो बेक्तियों को पकड़ लिया गया है जो की बारंदा और उसके पास में उलीडी से समलित रखते हैं जेल भेजा गया उन सामिल बेक्तियों को आज जेल भेजा रहा है